नमस्कार, financeseva चैनल में आपका स्वागत है। क्या आपने ऑनलाइन ऐप के द्वारा स्मॉल लोन लिया है? क्या आपने इस तरह से लोन का interest rate चेक किया है? यदि नहीं किया है तो कभी चेक करके देखिए। ये interest rate छत्तीस परसेंट पर एनम से लेके साठ परसेंट पर एनम तक होता है। इस वीडियो में मैं आपसे आठ टिप्स शेयर करूंगा जिससे आप लो interest rate पर लोन प्राप्त कर सकते हैं। ज़्यादातर लोन के interest rate मेंशन नहीं होते, सिर्फ लोन अमाउंट और ई एम आई मेंशन होती है। बोरोवर कभी समझ ही नहीं पाता कि वह कितना interest rate पे कर रहा है। इसलिए मेरी सभी बोरोवर को सलाह है कि कोई लोन लेने से पहले अपने interest rate जरूर चेक करें। कभी भी सिर्फ रिड्यूसिंग interest rate चेक करें, ना कि flat interest rate. Interest rate check करने के लिए आप financeseva डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं और अपने सही interest rate को कैलकुलेट कर सकते हैं। छत्तीस परसेंट से साठ परसेंट पर एनम का interest rate साहूकारों का होता था पुराने ज़माने में, लेकिन आज के समय में भी कई ऑनलाइन ऐप इस तरह के interest rate पर लोन प्रोवाइड करते हैं। आश्चर्य की बात तो यह होती है कि बोरोवर को पता ही नहीं होता कि वह किस interest rate पर ब्याज भर रहा है। कई बार इतने हाई interest rate होने की वजह से बोरोवर लोन रिपे नहीं कर पाते हैं और उनका सिबिल भी खराब हो जाता है और वह जिंदगी भर के लिए लोन की फैसिलिटी से दूर हो जाता है। कई बार इस तरह के बोरोवर्स प्राइवेट फाइनेंसर के हाथों फंस जाते हैं और जिंदगी भर परेशान रहते हैं। कई बार उन्हें अपनी प्रॉपर्टी बेचकर और गोल्ड बेचकर कर्ज चुकाना पड़ता है। कई बार बोरोवर क्रेडिट कार्ड के चंगुल में फंस जाते हैं, जिनका डिले पेमेंट होने पर पचास परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट देना पड़ता है। क्रेडिट कार्ड का इस तरह से यूज करना पॉइजन के समान है। यदि आपकी सिबिल तो खराब करता ही है, इसके साथ भविष्य के लिए भी आगे लोन लेने के रास्ते बंद कर देता है। इंडिया में छह करोड़ से ज़्यादा एम एस एम ई है। एक सर्वे के द्वारा तीस percent M S M E owner financially illiterate हैं, जो कि हमारे देश के लिए बड़ी समस्या है, जिसका फायदा कई एन बी एफ सी उठाती हैं और पचास परसेंट से साठ परसेंट पर एनम पर लोन प्रोवाइड करती हैं। बिजनेस ओनर अपना सारा प्रॉफिट इंटरेस्ट के रूप में एन बी एफ सी और अदर फाइनेंसर को दे देते हैं। मेरा मिशन है कि इस तरह के एम एस एम ई ओनर्स को लिटरेट करूं और उनको इतने हाई interest rate पर लोन लेने से रोकूं और सही फाइनेंशियल डिसीजन लेने में उनकी मदद करूं। मैंने अपने बीस साल के करियर में कई एम एस एम ई को गलत फाइनेंशियल डिसीजन की वजह से बंद होते हुए देखा है। अब मैं बहुत बेसिक टिप्स बता रहा हूं सभी एम एस एम ई के लिए जिन्होंने उन्हें सस्ते interest rate और गवर्नमेंट लोन स्कीम का फायदा मिल सके, जैसे कि मुद्रा लोन योजना, प्राइम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन योजना, stand up India loan, startup India loan और कोलेटरल फ्री लोन स्कीम्स। हमारे देश में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है एम एस एम ई ओनर की फाइनेंशियली इलिटरेट होना। हमारे देश में एम एस एम ई ओनर तब जागता है जब उसे लोन की आवश्यकता होती है। पहले से वह किसी भी तरह की तैयारी नहीं करता, जैसे कि समय से अपनी इनकम टैक्स और जी एस टी रिटर्न भरना। अब मैं कुछ टिप्स बताता हूं जिससे भविष्य में एम एस एम ई को कम ब्याज दर पर लोन मिल जाएगा। नंबर वन, सभी एम एस एम ई ओनर को चाहिए कि वह अपना इनकम टैक्स रिटर्न टाइम पर जरूर भरें और अपनी सही इनकम डिक्लेयर करें। पॉइंट नंबर टू, सभी एम एस एम ई ओनर को चाहिए कि अपने मैक्सिमम ट्रांजैक्शन बैंकिंग चैनल या यू पी आई पेमेंट से करें, जिससे उनका maximum sales transaction bank statement में रिफ्लेक्ट हो सके। ये बहुत जरूरी है और ऐसा करने से बैंकर्स को सेल्स असेसमेंट करने में मदद मिलती है। यदि कैश सेल्स भी है तो भी कोशिश करें कंप्लीट कैश सेल्स को पहले बैंक में जमा करें, उसके बाद कोई पेमेंट करनी हो तो बैंक अकाउंट से करें। ऐसा करने से एम एस एम ई की क्रेडिबिलिटी बढ़ती है और M S M E loan interest rate पर लोन के लिए बैंक और एन बी एफ सी के साथ निगोशिएट कर सकते हैं। कोशिश कीजिए आपकी कंप्लीट सेल्स बैंक स्टेटमेंट में रिफ्लेक्ट हो। पॉइंट नंबर थ्री, सभी एम एस एम ई को यदि उनकी सेल जी एस टी लिमिट से ज्यादा है तो जी एस टी रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए, जी एस टी रिटर्न टाइम से भरना चाहिए। यदि एम एस एम ई सर्विस sector में है तो यह लिमिट बीस लाख रुपए तक है और यदि एम एस एम ई ट्रेडिंग और मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड्स में है तो यह लिमिट चालीस लाख रुपए पर एनम तक है। Point number four, maintain proper books of account. यह बहुत जरूरी है कि एम एस एम ई अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट जरूर मेंटेन करें। भले ही गवर्नमेंट ने इनकम टैक्स में दस करोड़ के टर्नओवर तक ऑडिट से छूट दी हुई है और उनको ऑप्शन दिया हुआ है कि बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करें या नहीं, लेकिन बिना बुक्स ऑफ अकाउंट, बिना प्रॉफिट लॉस अकाउंट और बिना बैलेंस शीट के कोई एम एस एम ई कैसे पता कर सकता है कि वह प्रॉफिट में कार्य कर रहा है या लॉस में। कई बार मैंने एम एस एम ई ओनर से पूछा कि वह अर्न कर भी रहे हैं या नहीं, तो उन्हें पता ही नहीं होता। बिना प्रॉपर डाटा के सही बिजनेस डिसीजन लेना कैसे संभव हो सकता है? हाँ, यह मैं समझ सकता हूँ, कई बार बुक ऑफ अकाउंट मेंटेन करना महंगा साबित होता है। यदि बिजनेस ओनर को बुक्स अकाउंट खुद मेंटेन करना नहीं आता और उन्हें कोई अकाउंटेंट रखना पड़ता है, लेकिन सही बिजनेस डिसीजन लेने के लिए रिकॉर्ड होना बहुत जरूरी है, चाहे यह कार्य बिजनेस ओनर खुद करे या कोई अकाउंटेंट करे। Point number five, maintain good CIBIL score. सही सिविल स्कोर और सही क्रेडिट हिस्ट्री मेंटेन करना किसी लोन को लो interest rate पर अवेल करने के लिए बहुत जरूरी है। इसके लिए फाइनेंशियल डिसिप्लिन होना बहुत जरूरी है। लोन उतना ही अवेल करें जितने की जरूरत है। मैंने देखा है कई M S M E owner unsecured business loan multiple bank और एन बी एफ सी से अवेल कर लेते हैं, उनकी जरूरत से भी ज्यादा। बाद में यह सरप्लस लोन मार्केट में उधार के रूप में चला जाता है, जिसकी रिकवरी टाइम पर नहीं हो पाती। ई एम आई में डिफॉल्ट शुरू हो जाता है। महीने के पंद्रह दिन एम एस एम ई ओनर के इस बात में कंज्यूम हो जाते हैं कि नेक्स्ट मंथ की ई एम आई देनी है, उसका अरेंजमेंट कैसे करें। बिजनेस में ओवर फंडिंग भी उतनी ही बुरी है जितनी शॉर्ट फंडिंग। इसलिए एम एस एम ई ओनर का अपने विवेक और अपनी रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखकर ही लोन अवेल करना चाहिए, ना कि किसी बैंक के डी एस ए की सलाह पर। Point number six, avoid credit card utilization. Credit card को तभी यूटिलाइज करें जब कोई दूसरा ऑप्शन अवेलेबल ना हो, जैसे कि कभी कभी इंटरनेशनल पेमेंट करने के लिए क्रेडिट कार्ड के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता है। अन्यथा क्रेडिट कार्ड के द्वारा पेमेंट करना और उसके बाद डिले पेमेंट करना किसी भी बिजनेस के लिए पॉइजन का कार्य करता है। इसके बाद सिबिल खराब हुई तो फ्यूचर में सभी रास्ते लोन के लिए बंद हो जाते हैं। Point number seven, selection of right loan product. अपने बीस साल के कैरियर में मैंने ऑब्जर्व किया है कि एम एस एम ई ओनर को पता ही नहीं होता कि उन्हें कौन सा लोन प्रोडक्ट लेना है। फाइनेंस मार्केट में अस्सी से ज्यादा लोन प्रोडक्ट उपलब्ध हैं और छह हज़ार से ज्यादा बैंक्स, एन बी एफ सी और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, जो कि अस्सी से ज्यादा लोन प्रोडक्ट के द्वारा लोन प्रोवाइड करते हैं। हर लोन प्रोडक्ट की अपनी अपनी विशेषताएं होती हैं, जैसे कि सही लोन प्रोडक्ट का चयन करना इसलिए बहुत जरूरी होता है। समस्या है कि सही लोन प्रोडक्ट का चयन करना अपने किसी एम एस एम ई ओनर के लिए बहुत जरूरी होता है, क्योंकि बैंकर, डी एस ए या कोई फाइनेंशियल कंसल्टेंट वही लोन सजेस्ट करता है जिसमें वह डील करता है। अक्रॉस the India बहुत कम फाइनेंशियल कंसल्टेंट हैं जो बैलेंस शीट को सही तरह से समझ सकते हैं और सभी लोन प्रोडक्ट में डील करते हैं और सही लोन प्रोडक्ट को सजेस्ट कर सकते हैं। लेकिन किसी भी एम एस एम ई के लिए यह जरूरी होता है कि वह सही फाइनेंशियल कंसल्टेंट का चयन करें और उसके बाद सही लोन प्रोडक्ट का चयन करें। Point number eight, use of government special scheme. किसी भी अनसिक्योर्ड लोन को अवेल करने से पहले ये जरूरी है कि कोशिश करें कि किसी भी गवर्नमेंट स्कीम के अंतर्गत बैंक में लोन के लिए अप्लाई करें, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर मुद्रा लोन योजना, Prime Minister Employment Generation Scheme, Stand Up India scheme, Startup India scheme और ऐसी बहुत सारी लोन स्कीम्स हैं जिनमें interest rate नौ से दस परसेंट तक मिलेगा। इसके अलावा गवर्नमेंट कुछ लोन स्कीम में सब्सिडी भी देती है। यदि इस सब्सिडी को हम लोन के इंटरेस्ट कॉस्ट में रिड्यूस कर देते हैं तो इंटरेस्ट कॉस्ट अपने आप में कम हो जाएगी। यद्यपि इन लोन स्कीम में लोन मिलना आसान नहीं है, लेकिन यदि कोई एम एस एम ई पहले बताए गए सात टिप्स को प्रॉपर फॉलो करता है तो गवर्नमेंट लोन स्कीम में लोन मिलना आसान हो जाएगा। यदि कोई भी एम एस एम ई ओनर पहले बताई गई टिप्स का पूरी तरह से फॉलो करे तो मैं गारंटी देता हूं कि secured loan को साढ़े आठ से और दस परसेंट के बीच मिल सकता है। अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन दस परसेंट से अठारह परसेंट के बीच मिल सकता है। उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो में दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर लोन से जुड़ी किसी भी प्रकार की जानकारी चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करें या आप हमारी वेबसाइट financeseva डॉट कॉम पर विजिट करें और अपने इंक्वायरी फॉर्म भर सकते हैं। अंत में मेरा आप सभी से आग्रह है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि यह वीडियो छह करोड़ एम एस एम ई ओनर तक पहुंच सके और सभी इसका फायदा ले सकें। आप अपने राय और विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई स्कीम की जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।